हाई फ्रेंड्स वेल्कन चैनल फैक्ट कनिशा तो दोस्तो हिंदु धर में रहिवार का दिन सूर्य देव को समयर्भित होता है कुंडली में सूर्य ग्रह को प्रदान ग्रह माना गा है मानने ता है कि जातक की जिया दोस्तो मानने ता है कि जातक की कुंडली में लेकिन अगर किसी के कुंड़ी में सुर्य कमज़वर सिती में है या सुर्य दोष होता है तो उनको किसी कारे में सपलता नहीं मिलती है और दोस्तो अने गरोकों से घेरा जाता है तो दोस्तो जोती शासर में सूरे ग्रव को मजबूत करने के लिए कई उपाई के बारे में पताएगा है जिने अपना कर आप भी नवकरी बिजनेस में सपलता पास सकते है रहिवार के दिन सूरे की अरादने के लिए उत्तम माना जाता है तो दोस्तो आईए जानते हैं कि कुंडली में सूर्य ग्रव को मजबूत करने के लिए किन उपाय को किया जाना चरूरी है तो दोस्तो ये वीडियी शुरू करने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब आपशे करें बेल आइकन प्रेस करके औल बटन पर क्लिक चरूर करें तो चलो शुरूआत करते हैं फिडियो से तो दोस्तो कुंडली में सूर्य को मजबूत करने के लिए करें ये खाया सुपाय कुंडली में सूर्य को मजबूत करने के लिए कम से कम बारा रईवार को रत रखे रत रखने से सूर्य की गुरुपा प्राप्त होती है और सफलता मिलती है दोस्तो जोती शासर के अनुसार सूर्य मजबुत करने के लिए रहिवार के दिन सुबस नान के बाद लालव स्रधारन करे ओम राम रीम रोम सूर्यायन मंतर का तीन पाच या बारा माला जब करे के लिएशक को जलार्पित करे ऐसा करने से भी सूर्य मजबुत होता है कैता है कि रहिवार के दिन नमाक का सेवन नहीं करना चाहिए खाने में दलिया, दूद, दही, घी, चीनी, गेहु की रोटी का सेवन कर सकते है तो दोस्तो धार में गरंत क्यानुसार रैवार के उर्रत रखने से सूर्य शूफल देता है साती शाररी कश्टों से मुक्ति मेलती है, आरग्य प्राप्त होता है दोस्तो सूर्य कमजर होने पर जातक को लाल और पीले रंका, वस्र, गुड, सोना, तामबा, मानिक्य, गेहु, लाल, कमल, मसूर धाल, गाय, आदी का दान करना चाहिए तो दोस्तो इस तरह आप दान धर्मक करते है, तो दोस्तो अवश्य आपके कोंडले में सूर्य मजबुत होकर आपको नौकरी और बिजनेस दोनों मिल सकते है जी हा दोस्तो तो दोस्तो ये उपाय अवश्य करने चाहिए रत्न शास्त्र में सूर्य को मजबूत करने के लिए मानिक के रत्न के बारे में बताया गया है सूर्य मजबूत करने के लिए मानिक के धारन कर सकते है दोस्तो आधित्य रुद्य स्तोत्र का पाट करने से सूर्य देव प्रसन्न होते है और दोस्तो इस दिन आप गायती मंतर का जाब भी किया जा सकता है जोती शात्र के अनुसार सुर्य ग्रह को मजबूत करने के लिए रैवार को गोव सेवा करे जीहा दोस्तो इस दिन गाय को रोटी खिलाए मचलियों को आठी की गोलिया डाले और चिटिया को चीनी डाले दोस्तो कहते है माता पीता के नेमे तरन स्परश करने से सुर्य ग्रह मजबूत होता है दोस्तो उनकी आदनिया का पालन करे और उनका कयाल रखे इससे भी सुर्य मजबूत होता है तो दोस्तो इस तरह आप उपाई करेंगे तो आपके कुंडली में सुर्य मजबूत किती में आएगा और आपको नवकरी दिलाएगा आपको व्यापार दिलाएगा और चलाएगा भी यानिके आपका व्यापार खुब चलेगा तो दोस्तो देर किस बात की यदि आप नवकरी करते हैं तो आपको अच्छी सरकारी नवकरी भी मिल सकती है दोस्तो आप व्यापार करते हैं तो आपका व्यापार बढ़ सकता है तो दोस्तो ये अवश्य उपाई कीजिएगा इससे आपको लाभी होगा तो दोस्तो आपके वीडियो कहचा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और कमेंट जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ओम स्री सुरह नमा आवशे लिखेगा धन्यवाद धन्यवाद